कैसे हैं आप सब? साथियों, हम इस चैनल पे लाए हैं पेपर नंबर वन ज़ीरो फाइव, बोले तो ये पेपर फाइव है, फिफ्थ पेपर है, इसका नाम है अंडरस्टैंडिंग Discipline and Subjects। तो इस पेपर में टोटल आपको इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना चाहिए। दो घंटे के एग्ज़ाम्स होते हैं, फोर्टी मार्क्स का आपका थ्योरी पेपर होता है और बाकी ये भी फिफ्टी मार्क्स का पेपर है और टेन टेन नंबर जो है वो कॉलेज से प्रोवाइड करा कराया जाता है। तो इंस्ट्रक्शन यहाँ भी है कि आप अपने शब्दों में आंसर कीजिए और सभी क्वेश्चंस जो हैं वो छः हैं, थ्री यूनिट्स में बटा हुआ है, एक यूनिट में दो क्वेश्चंस हैं, आपको तीन क्वेश्चन करने हैं। सभी क्वेश्चन के सामने ये मार्क्स दिया रहेगा कि कितना कितना मार्क्स का है। जैसे पहला क्वेश्चन है यूनिट, तो ये चौदह मार्क्स का है, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये भी चौदह मार्क्स का है। तो कुल मिलाकर इसमें जो है सभी इक्वल मार्क्स नहीं हैं। यहाँ पे सभी क्वेश्चंस के सामने आपको कितना कितना मार्क्स का है वो सब दिया हुआ है। What is you what do you mean by discipline? Discipline से आप क्या समझते हैं? यूनिट फर्स्ट का क्वेश्चन है discuss its nature and types, इसके टाइप्स और नेचर को बताना है, ये चौदह मार्क्स का क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन है answer the following question briefly, यानी कि ये भी चौदह मार्क्स का क्वेश्चन है और यूनिट वन में आपको किस या तो वन बनाइए या तो टू बनाइए, तो ये भी चौदह मार्क्स का क्वेश्चन है। इसमें दो क्वेश्चन है, दोनों के बारे में आपको बताना है। What do you mean by weakening of discipline, यानी कि जो ज्ञानानुशासन है उसके कमजोर होने से आप क्या समझते हैं। और दूसरा है what is the difference between discipline and subject, यानी अनुशासन, ज्ञानुशासन और एवं विषय में क्या अंतर है, इसके बारे में बताना है। तो ये यूनिट वन का क्वेश्चन था। यूनिट टू का अगर बात करें तो यूनिट टू में भी दो क्वेश्चंस हैं, तीसरा और चौथा। ये तेरह तेरह मार्क्स के क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन है give the meaning of mastery over subject, discuss in its feature, यानी कि विषय परंपरागतता का अभिप्राय एवं उसके महत्वपूर्ण लक्षणों को चर्चा करिए। और क्वेश्चन फोर है any subject has its own subject specific terms, why has this specific terms essential. बोल रहा है कि किसी भी विषय में विशिष्ट पद क्या होते हैं और ये क्यों जरूरी होते हैं, इसके कारण को बताइए। यूनिट थ्री में क्वेश्चन दो ठो हैं, जैसा कि आप जानते हैं ये अंडरस्टैंडिंग Discipline and Subjects है। इसमें टोटल थ्री यूनिट्स में टोटल क्वेश्चन सिक्स होते हैं, एक यूनिट में दो क्वेश्चन होते हैं और किसी एक क्वेश्चन का जवाब हो, देना होता है किसी एक यूनिट से, यानी टोटल तीन क्वेश्चन का जवाब देना होता है। इसमें क्वेश्चन है what are the difference, different away, different way of assessing interdisciplinary learning, यानी कि आंतरिक अधिगम आकलन के विभिन्न तरीके क्या हो सकते हैं। और अगला है what are generic objectives of interdisciplinary subject, यानी कि अंतर विषय विषय के मूल्य उद्देश्य क्या होते हैं। तो ये थे साथियों यूनिट थ्री यानी कि थर्ड यूनिट के टोटल सिक्स क्वेश्चन। तो कुल मिलाकर ये थे MMHAPU यानी कि मौलाना मजहरुल हक यूनिवर्सिटी के 2020-22 सेशन के B.Ed फ़र्स्ट ईयर के क्वेश्चंस। साथियों इन क्वेश्चंस को देखकर आपको ज़रूर हेल्प होगा अगर आप B.Ed के फ़र्स्ट ईयर की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। साथियों, इसी तरीके से इस चैनल पे से आप जुड़े रहिए। आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम इस चैनल पे हमेशा लाएंगे B.Ed से रिलेटेड अपडेट्स। तो इसके लिए साथियों thank you, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।